प्रेमपुरुक नमसकार पस्टूपलो मैं आपसे बात करESकों गावीन गावीन और भावेंस की पहचान कािसे करें गावन गाय और भाव है पहचान कैसे करें जो कि 100% गाभण है या नहीं है तो किस तरह के साथ पहचानना इसको कि 100% गाभण है या नहीं है उसके लिए पांच शुत्र बता हुआ जो कि शुत्र आप खुद एक नॉर्मल तरह कर सकते हैं तो बात करते गाए और भैस की उसमें क्या-क्या कुछ कि आपने यह करवा है एकीस से बाइस दिन दोवारा हीट में नहीं आनी चाहिए ठीक मैं आपको दोवारा हीट में आनी चाहिए तो पुछ फुली और पहले हीट में आएगा अगरोग चुपी है जिस तरह हम पानी को देखते पानी उसे अप नीचे गिरा हो गए या सेम सेम अगर वही डिस्चार्ज डिस्कल एन की घी टैप कलर का होता है आप समझ जाने पसु मेरी गाभा ने पस पालो वह ठीक इस तरह के कुछ एक फोर्मला में आपको बता है लेकिन इससे भी कुछ किलियर नहीं होता है इसके लिए और कुछ परिक्रिया हमें देखना चाहिए पस वह पालो है देखिए आपकी पस्टों अगर बन हो जाएगी मिंद्यों अगर हो जाए जाएगी तो हमें से दोड़ या यह बैट जाएगी या आपको लाट भाना यह आप उसको निकालना वेठी खेंगे हर मैसा और दोड़ लेके पूरा बैट जाएगी आपको दूद्व लेके बैठ जाएगी या दूद्ध आपको निकालने ही नहीं देगी या आपको लात मारेगी यह आपको दूद्ध लेकर पुरा बैठ गई है या दूद्ध उसका अधायादा हो गया उसी टाप फीड़ वेगरा सब कुछ सही दे रहे हो तो समझाना मेरी पसू गाबाने कित अब कोई गाय जो है 30-45 दिन में बनाती है यह एक फोर्मुल आपको याद रखना है अगर आपकी पसू जो है आपने उसको सीमिन डलबाया है सीमिन डलबाने के बाद ओ तीस से 45 दिन में मैक्सिमा आपको 90 दिन कंदर अईसा कहानी अगर कर रही हो ऐसा अगर समय होता आप स यह दूसरी कानी होगी पसफल अब बात करते हैं और इसका सही तरीका के पसफल देखिए एक तो पसफल हो गया जो गाय का पूछ होता है आप पूछ जब देखो पासफल पूच एक तो पर से पूरी पतली हो जाएगी जैसे आप जो आपकी पहले पसू थी अभी पतली हो पूछ उसके बाल तूट जाएं जो इसके पूछ के बाल है उसके बाल तूट जाएंगा पसपलो जैसे आप अपने गया को धूप में निकालोगे रूआ र다면 बार इसको ज्यादे बाल टूटेंगे भैस को आप देखों कि रहले बाल ऊजाता है ये आदमी गंजया होगता है इसे पाइस को गावन मना एता है नहीं तो वन देखें सिंपल से तरीका अप सोचते हो कि और भैंस का क्या तरीका है मैं आपको बताते हो गाबन पैचानने का देखें आपकी जो घाया है वह जब गाबन हो जाएगी आपके पास तो क्या करेगी सबसे पहले चीज़ों करेगी जो उसकी हीटिंग का टाइम है जो हीट बार मिस्टेक नहीं करना है और तालीस से पचास घंटे कर हीट टाइम है हमारे पास पसुं के पास आप क्या करो जब तीसघंटे जब हीट में रही है आप उसको क्या करो सुभा में जैसे कि मानलों सीमें में रिपीट कर जाती है उहां पे सबसे बड़ी दुखद घटना यह होते हैं साला मैंने किस दिन तक गाय को रखा और ऐसे से कान ही हो गया पसपाल भाई तो बहुत सारी कस्ट आप साथ हो सकता है इसलिए आपको क्या करना है आपने आज आई सुभा में करवाया फिर एक बार साम में आई करवा दो कितने टोटल खर्चा होंगे मेरे ख्याल से 100 रुपे क खर्चा नहीं हो क्योंकि एक सीमें 30 रुपे से 40 रुपे तका सीमें आता है पसपाल भाई या पच्छी बीड़ीट का यूज़ करते हो हो सकता हो तरह कोश्टली होगा लेकिन आपको अपने करवाले तो आपको यह चीज़ बच्छत हो जाता है पसपाल तो यह तरीका किसे नमकिल लेगा आपको पसु का नमकिल लगेगा आप जब उसका फ्रषख होगें आपको दूद्र नमकिल लगेगा नमक क्ली अजसे ने मिक्स करके मुझे नमक दे दिया हो उससे पता चलता है कि मेरी गाय घ्बर йोकर कियो फस्राइब लेकिन पस्रूपाल आपको क्या करन आपलो अज 90 दिन बाद या मालो कम से कम 45 दिन के अंदर शुती उसी धाज को फिर से डूबार हान अगर धाचे बड़ा धागे उसके पेट तक नहीं पहुंच रहा है एक अपने घर में धागा ले आज अगर आपने सीमें डालवाया आप उसके प्रसुका नाप ले या मालो एक मेन और दो मेन ऊचुके आप उसके पेट को नाप ले पस पालवे ठीक क्योंकि खाना वह कितना विखाए खाना उसका निकली जाएगा आप सुबहां में पेट का उसको दो प् पच्छा है गाई का ओप बढ़ा हो रहा है और धागा छोटा हो रहा है आप इसे पहचान सकते हो हमारी गाई गाब बने पस पलो यह धागा वाले आभी आप प्रिकर अपना सकते हैं और मैंने आपको बताया है जो तीज तरीका दूद नमकीन लग सकता है पस पलोई ठीक और पूछ वाली जो बात पस पलोए आप पूछ जो बहुत पूछ निकलना स्टाट हो जाएंगे यहां के बाल जो लास्ट पॉइंट होता है बाल के यहां से बाल पूरा खाल होता है पस पलोई यह भी तरीका है हमारी पस्चु को जानने के लिए पस्चु गभभन है या बास और तो बहुत सारे किसान धोफात है कि भाई यह पस्चु को कैञा बन है नहीं है तो मैं जहां तक їх होते हों हमें दोक्टर के दिनगे नबय दिन बाद यानि कि तीन महीने बाद आपको तीन महीना जब आपको पूरा होगा यानि नभबे दिन जब आपका होगा आप डॉक्टर को बुला उसको बोलो डॉक्टर साब चेक कर लो थुरा सा वह आपको सुबा में खाली पेट अपने गाय को रखो वह आके चेक कर लो डॉक्टर डॉ आपको पूरा जिस तरह का अल्टर शांड होता है अल्टर शांड हम उसको करवाने के लिए बहुत परिक्रिया करनी परती है लेकिन इससे डॉक्टर सजेशन कर सकते हैं आपको समझा सकते हां भाई इस तरह के से गाबन गाई है पसपालो भाई ठीक और दोस्तों मैं आपको दागे बाली बात बाता है दागे में कोई पैसे नहीं लेते डॉक्टर बाले सोर पर लगते पसपालो भाई और यह मैंने आपको बता है तो बहुत सारे पसपालो भाई यह चीज होगा कि देखिए आपके पास एक किट आता है मैं हाला कि उसकीट का लाइप वीडियो आप के पास ठीक पर सार देने-दो मेहने गर बच्चा बच्चे को अपनी माई सेनी की जो गाय है गाय का बच्च्च बच्च को और गया का खुटा कम सखथ दूरी बना कर रखें जब गाय का बच्चे का दूरी खुटा रहेगा तो वहां पर आपके पसु गाबन होगी पसपालोगी ठीक अगर गाय और बच्चे नजदिक में रहेंगे तो आपकी जल्दी गाबन नहीं होगी जल्दी हिट में नहीं आएगी क्योंकि उसको पता है कि में बच्चा दे चुकी हूँ उनको प्रिक्रिया पता है और इसलिए पसपालोगी ठोड़ा सा कोसिस करें हरा मैंसा कि गाय को बच्चे को डिस्टेंस बना कर रखें जिस टाम उसका डिस्टेंस बना रहेगा उस टाम क्या हो आपके पसु गाबन होना शुरू जाएगी पस आपको बच्चि सब्सक्राइब था चर्ट करते हैं जर्सी गाबन होती है तो मैं जानता हुँ जो देशी गाय नंबे दिन होते होते है पसपालोग्य ठीक नबबे दिन होते होते उन शुरू कर देघी यह लात उताएगी ठीप लेगी यह परेक्रिया आप देख सकता है प फुर्ण देती रहती है लेकिन इसमेन किया व्यक्राहद सब्सक्राइ। जो नंंकिन तया में आपको बता धाता हून. सब्λλά है मुझे आपको में पहते हैं क्हानी बताई यह यह सर के बालों को वारे मे बताई साथ हे पत्सुपा लिगा उसके पेट का साइज है पेट का साइज ऑप इसे राउंड करते लपेट दे तो धागा अरहरा पनेramerite और जब भी आप सीमेन कोसिस करें कम स्कम क्योंकि अभी के डेट में जो भी का हिट में आरे और 40-50 घंटे 25 घंट तक हिट में रह रही है पसुपाला वे आप उसको सीमेन सुबस आम 3-4 बार सीमेन रिपीट कर दिया करें पसुपाला वे इससे गरभधारन करने एक समस्य जो ह सब्सक्राइब करते हैं तो धन्याद मिलते नेक्स्ट मिन तब तक मुझे आगए जैए बंदे मात राधे राधे जैए पसुपाला वे थैंको सो माच आपने मुझे हाँ तक सपोर्ट किया और आपने मेरे इतने सारे प्रिने संहा दिया सबको धन्यवाद करता हूं दोस्त जैए बादे